Good morning student, class 12th maths. हम कर रहे हैं chapter number 6 application of derivative. आज इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे 6.5 एक्सरसाइज का question number 7 and question number 9। Question number 7 आपके पास गिवन है, find the both maximum value and minimum value. मतलब हमें इस फंक्शन की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू दोनों फाइंड करनी है। फंक्शन क्या गिवन है हमारे पास, three x to the power four minus eight x cube plus twelve x square minus forty eight x plus twenty five on the interval zero comma three. मतलब हमारे पास ये फंक्शन गिवन है और इस इंटरवल पे हमें मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि जो भी वैल्यू फाइंड करनी है मैक्सिमम या मिनिमम, उसके लिए फंक्शन को हमें क्या करना है, एक बार डिफ्रेंशिएट करना है और उस फंक्शन को हम क्या लेके चलेंगे, ज़ीरो। तो जो भी फंक्शन हमारे पास गिवन है सबसे पहले हम उसको क्या सपोज कर लेंगे, एफ ऑफ एक्स। तो देखिए सॉल्यूशन करते वक्त let f of x equals to three x to the power four minus eight x cube plus twelve x square minus forty eight x plus twenty five. Function suppose कर लिया। अब इसका हम क्या करेंगे, एक बार डिफ्रेंशिएट। तो देखिए एफ ऑफ एक्स का एक बार डिफ्रेंशिएट करा तो कितना हो गया, एफ डैश एक्स हो गया डिफ्रेंशिएट। देखो थ्री एक्स की पावर फोर, तो थ्री एज इट इज ये हो जाएगा फोर एक्स क्यूब मतलब twelve x cube minus eight as it is x cube का करा तो थ्री एक्स स्क्वायर मतलब minus twenty four x square, twelve as it is x square का करा तो टू एक्स मतलब twenty four x minus forty eight, क्योंकि फोर्टी एट एक्स का करा तो माइनस फोर्टी एट और ट्वेंटी फाइव का करा तो ज़ीरो। हमने डिफ्रेंशिएट कर दिया। अब पूरी टर्म में से कुछ नंबर कॉमन आ रहा है, हाँ ट्वेल्व नंबर ऐसा है जो कॉमन आ रहा है, तो ट्वेल्व कॉमन लेने पे ब्रैकेट में क्या बचा हमारे पास, x cube minus two x square plus two x minus four. अब ट्वेल्व तो हमने यहाँ कॉमन ले लिया, इन दोनों टर्म में से क्या कॉमन आ रहा है, एक्स स्क्वायर, तो यहाँ बचा एक्स माइनस टू, यहाँ से टू कॉमन आ रहा है तो अगेन एक्स माइनस टू, तो हमारे पास फैक्टर क्या हो गए, ट्वेल्व एक्स माइनस टू और एक्स स्क्वायर प्लस टू। अब डिफ्रेंशिएट पार्ट को हम क्या लेके चलेंगे, ज़ीरो। तो जब हम डिफ्रेंशिएट पार्ट को ज़ीरो लेके चलेंगे, एक बार इस ब्रैकेट के इक्वल ज़ीरो लिया तो एक्स इक्वल्स टू कितना आ गया, टू, और एक बार इसको लेके चले तो इससे क्या होगा, फैक्टर नहीं मिलेंगे, मतलब रियल रूट नहीं मिलेंगे, मतलब फिक्स नंबर नहीं मिलेंगे, अंडर रूट में मिलेंगे, जो कि वो पॉसिबल नहीं है। तो हमारे पास फाइनली एक्स की वैल्यू कितनी हो गई? टू, जो कि एक फिक्स रियल नंबर है, राइट। और ये टू कहाँ बिलोंग कर रहा है? जीरो कॉमा थ्री में। तो फाइनली अब हमारे पास कितनी पोजीशन हो गई? तीन। एक हो गई टू, एक हो गई ये इंटरवल के दोनों, टोटल कितने हो गए? थ्री। तो therefore we consider only x equals to two, जो कि इसमें बिलोंग करता है जीरो कॉमा थ्री में, राइट। अब हम फंक्शन में एक एक करके पुटअप करेंगे। Now we evaluate the value of f at critical point x equals to two and at the end points of the interval zero comma three. हम एक एक करके रखेंगे। सबसे पहले टू रखेंगे, काई में? डायरेक्ट फंक्शन में ये वाले, ठीक है। तो देखिए थ्री टू रखा, टू की पावर फोर मतलब सिक्सटीन, मतलब वैल्यू पुटअप करने पे हमारे पास इसका आंसर कितना आया? माइनस थर्टी नाइन। वैसे ही हम क्या रखेंगे? Zero, f of zero equals to क्या रखा है यहाँ फंक्शन में? देखिए थ्री इंटू एक्स की पावर फोर मतलब ज़ीरो, यहाँ पे भी ज़ीरो, यहाँ पे भी ज़ीरो, और आखिरी में क्या आएगा? प्लस ट्वेंटी फाइव। तो ये सारी टर्म तो हमारे पास ज़ीरो हो गई, ये कितना आया? ट्वेंटी फाइव। अब हम एक्स की प्लेस पे क्या रखेंगे? थ्री। तो देखिए थ्री एक्स की पावर थ्री की पावर फोर हो जाएगा एटी वन, फिर हो जाएगा माइनस एट थ्री की power three plus twelve three की power two minus forty eight x की प्लेस पे थ्री ट्वेंटी फाइव। तो कितना आया हमारे पास? देखिए थ्री का मल्टीप्लाई एटी वन में करा तो टू फोर्टी थ्री, मल्टीप्लाई करा minus two one six, multiply करा one zero eight, forty eight का थ्री में करा minus one forty four, twenty five, sixteen. तो हमारे पास देखिए तीनों पे हमने आंसर निकाल लिए। टू पे आंसर आ रहा है माइनस थर्टी नाइन, जीरो पे आ रहा है ट्वेंटी फाइव, थ्री पे आ रहा है सिक्सटीन। अब इन तीनों में सबसे छोटी वैल्यू, तो देखो इन तीनों में सिर्फ माइनस ही ऐसी वैल्यू है, तो माइनस वैल्यू इन तीनों में सबसे छोटी, it means this is minimum value, clear. अब है जीरो पे ट्वेंटी फाइव और थ्री रखने पे सिक्सटीन, तो सिक्सटीन बड़ा या twenty five, twenty five, it means this is maximum value, clear. तो हम बोल सकते हैं hence we can conclude that the absolute maximum value of f on interval zero comma three is twenty five. मतलब ट्वेंटी फाइव हमारे लिए क्या है? मैक्सिमम वैल्यू, मैंने बता दी। साथ में एब्सोल्यूट मिनिमम वैल्यू कितनी है? माइनस थर्टी नाइन, ये लिखा है minus thirty nine. It means कि मैक्सिमम वैल्यू है आपकी ट्वेंटी फाइव और मिनिमम वैल्यू है आपकी minus thirty nine. This is answer, और हमें यही फाइंड करना था। Now the next question, question number nine. Question number nine given है, what is the maximum value of the function sine x plus cos x. मतलब ये फंक्शन दिया और इसकी हमें क्या फाइंड करनी, मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करनी कि मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, कौन सी होगी, किस पे होगी, राइट। तो ये फंक्शन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो इस फंक्शन को हम सबसे पहले सॉल्व करते वक्त क्या सपोज करेंगे, एफ ऑफ एक्स।
Right, f of x suppose करेंगे तो देखिए f of x equals to sine x plus cos x, ये फंक्शन लेके चल रहा है। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे, राइट। तो देखिए एफ का डिफ्रेंशिएट करा तो कितना हो गया, f dash x equals to sine x का करा तो कॉस एक्स और कॉस एक्स का करा तो माइनस साइन एक्स, राइट। एक बार डिफ्रेंशिएट हो गया। अब मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करनी है। अब क्वेश्चन में मैक्सिमम हो या मिनिमम, उसको हम क्या करते हैं, फंक्शन को क्या करते हैं, एक बार डिफ्रेंशिएट करते हैं और ज़ीरो को इक्वल लेके चलते हैं ताकि हमें एक्स की वैल्यू मिल सके, राइट, एक्स की वैल्यू मिल सके। तो देखिए डिफ्रेंशिएट पार्ट को हम क्या करेंगे, ज़ीरो लेके चलेंगे। इसको हम ज़ीरो लेके चले तो क्या हो गया, साइन एक्स इक्वल्स टू क्या हो गया, कॉस एक्स, मतलब sine x equals to cos x. अब चाहे तो ये कॉस इसके डिवाइड में आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, साइन एक्स अपॉन में cos x equals to one. तो ये क्या बन गया, tan x equals to one. और वन कब होता है, फोर्टी फाइव, मतलब पाई बाय फोर पे, मतलब वन कब कब होता है अगर देखे जाए, एक्स की वैल्यू देखे जाए तो फोर्टी फाइव पे वन होती, लेकिन आगे भी और कहीं वन होती होगी। तो देखिए एक्स इक्वल्स टू कहीं पे वन होती है, pi by four forty five पे होती है, फाइव पाई बाय फोर, और भी आगे जितने एंगल बढ़ाते जाएंगे कहीं ना कहीं आगे वन होती है। तो हमने क्या कर दिया, डैश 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 लगा दिया। अब हमें देखना है कि फंक्शन डिफ्रेंशिएट डबल डिफ्रेंशिएट करने पे मिनिमम है या मैक्सिमम। अब क्वेश्चन में उन्होंने क्लियर बोला है कि फंक्शन कैसा है, maximum, it means double differentiate पे भी ये कैसा आएगा, नेगेटिव। तो देखिए इस फंक्शन का अगर हम डबल डिफ्रेंशिएट करते हैं तो देखिए एफ डबल डैश एक्स हो जाएगा, कॉस का कितना हो गया माइनस साइन एक्स, और साइन का क्या हो जाएगा कॉस। तो दोनों में क्या कॉमन ले लिया मैंने, माइनस। इट मीन्स कि इस ब्रैकेट में कैसी भी वैल्यू आए, बाहर कैसा है नेगेटिव, इट मीन्स ये फंक्शन कैसा है मैक्सिमम। तो देखिए now f double dash x will be a negative when sine x plus cos x is positive. ये नेगेटिव कब होगा, जब इस ब्रैकेट की वैल्यू कैसी आएगी, पॉजिटिव। व्हेन साइन एक्स और cos x are both positive, also we know that the sine x cos x both are positive in the first quadrant. मतलब ये मैक्सिमम सिर्फ किस पे होगा, किस पे होगा, इट मीन्स कि ये नेगेटिव कब होगा, जब इस ब्रैकेट की वैल्यू कैसी हो, पॉजिटिव। पॉजिटिव होगी तो प्लस माइनस माइनस, ये क्लियर है। और ये पॉजिटिव सिर्फ कहाँ से कहाँ के बीच में होती है, जीरो से यहाँ फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो यहाँ से यहाँ तक के लिए कहाँ तक काउंट होता है, नाइन्टी तक। तो हम सिर्फ कहाँ तक की वैल्यू लेंगे, सिर्फ नाइन्टी तक की, राइट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो ये हो गया x belong to zero comma pi by two. तो देखिए फर्स्ट क्वाड्रेंट में देखें तो एक वैल्यू हो गई ज़ीरो, एक हो गई पाई बाय टू और एक एक्स मिल गया पाई बाय फोर। ये वाला है हम क्यों नहीं ले सकते, क्योंकि ये नाइन्टी से बड़ा है, राइट। तो now we consider x equals to pi by four, मतलब सिर्फ इन्हीं में देखेंगे, राइट। तो सिर्फ पाई बाय फोर ही बिलोंग कर रहा है, ये वाला बिलोंग नहीं कर रहा है, तो हम सिर्फ क्या रखेंगे, पाई बाय फोर। क्लियर। तो हम कहाँ रखेंगे पाई बाय फोर, देखिए चेक करते हैं। डबल डिफ्रेंशिएट में हमने रखा पाई बाय फोर, तो माइनस पहले से था, sine pi by four plus cos pi by four equals to कितना होता है, माइनस ये होगा one by root two plus one by root two, तो ये कितना हो गया, माइनस पहले से ही बाहर है, one by root two, one by root two, two by root two, minus two, जो कि कैसा है, जीरो से छोटा है और कैसा है, माइनस में आ रहा है, it means this is maximum function. तो by second derivative test f will be the maximum at x equals to pi by four, the maximum value of f is. अब ये क्लियर हो गया कि पाई बाय फोर पे ये कैसा है, मैक्सिमम है। तो अब पाई बाय फोर हम कहाँ रख देंगे फंक्शन में, तो f of pi by four sine pi by four cos pi by four, this is one by root two, one by root two, two by root two मतलब रूट टू, तो root two is the maximum value. तो कई बार ऑब्जेक्टिव आ जाता है कि the maximum value of the function sine x plus cos x is, तो आप क्या लिखोगे, रूट टू। याद रखना कि कई बार ऑब्जेक्टिव में भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है वन मार्क्स में, डायरेक्ट फिलअप में या वन वर्ड में, तो आप डायरेक्ट इसका बिना कैलकुलेशन करें, अगर आपके माइंड में सेट रहता है या याद रहता है तो आप डायरेक्ट लिख सकते हैं कि इसका आंसर कितना आएगा, रूट टू। Thank you.